करेरा थाना क्षेत्र के अंतर्गत ग्राम मुंगावली गांव में सुबह एक तेरह साल की बच्ची शौच के लिए गई हुई थी। जब बहुत देर तक घर लौटकर नहीं आई, तब परिजनों ने इधर उधर देखा। जब पहाड़ी की तरफ गए तो पत्थर के पीछे संदिग्ध अवस्था में बच्ची का शव मिला है। परिजनों ने बच्ची के साथ रेप के बाद हत्या की आशंका जताई है। फिलहाल सूचना मिलने पर मौके पर करेरा थाना प्रभारी सुरेश शर्मा दल बदल के साथ घटना स्थल पर पहुंचे हैं और मामले की जांच शुरू की है। जानकारी के अनुसार मुंगावली गांव में रहने वाले वासुदेव कोली की तेरह वर्षीय पुत्री शौच के लिए निकली थी, लेकिन जब काफी देर तक घर नहीं लौटी तो परिजनों को चिंता हुई। जब तलाश करने घर से निकले तो गांव की पहाड़ी पर बच्ची का शव मिला। परिजनों ने बच्ची के साथ रेप के बाद हत्या की आशंका जताई है, लेकिन अभी इस बारे में कुछ भी बिना जांच के स्पष्ट नहीं कहा जा सकता है। पुलिस मामले की छानबीन कर रही है। वहीं करेरा थाना प्रभारी सुरेश शर्मा का कहना है कि जांच के बाद ही कुछ कहा जा सकता है कि क्या हुआ है। उन्होंने ये जरूर कहा है कि अपराधी कोई भी हो, उसे छोड़ा नहीं जाएगा।